नमस्कार, आपका स्वागत है। नये साल से हर किसी को बहुत सारी उम्मीदें होती है। हर कोई चाहता है कि आने वाला नया साल न केवल उनके लिए खुशियां लेकर आए, बल्कि पुराना होने के बाद भी उनके घर में खुशियां और सुख समृद्धि बनाए रखे। साथ ही धन दौलत की कोई कमी न रहे, लक्ष्मी माँ के साल भर कृपा बरसती रहे। इसी उम्मीद के साथ हम सब आने वाले साल को बेहतर बनाने के लिए बहुत सारे उपाय करते हैं। तो ऐसे में आज हम आपको कुछ खास उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्हें इस नये साल के पहले दिन अपनाकर आप अपने जीवन की सारी तरह की विपदाओं से छूट सकते हैं। न केवल धार्मिक व ज्योतिष शास्त्र में, बल्कि Vastu SHSATR में भी ऐसे कुछ उपाय बताए गए हैं, जिन्हें करने से न केवल जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, बल्कि साथ ही साथ व्यक्ति के जीवन की अनेक प्रकार की समस्याएं दूर होती है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पहली बात, नये साल में आप अपने घर में चांदी का हाथी ला सकते हैं। मान्यता है, हाथी की मूर्ति को घर में रखने से शांति और सुख समृद्धि आती है। व्यक्ति को नौकरी में उन्नति मिलती है। राहु केतु का बुरा प्रभाव खत्म हो जाता है। दूसरी बात, नये साल के पहले दिन आप अपने घर में धातु का कछुआ ला सकते हैं। घर में चांदी, पीतल और कांसे की धातु से बना हुआ कछुआ रखना शुभ माना जाता है। इसे उत्तर दिशा में रखने से घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर चली जाती है। घर परिवार के लोगों की तरक्की होने लगती है। तीसरी बात, घर में कुबेर की मूर्ति रखना भी शुभ माना जाता है। इसे रखने के लिए उत्तर पूर्व दिशा सबसे शुभ मानी जाती है। घर में इसे रखने से धन धान्य की कभी कोई कमी नहीं रहती है। चौथी बात, घर में मोर पंख रखना बेहद शुभ माना जाता है। कहते हैं इससे भाग्य के मार्ग में आ रही सारी रुकावटें दूर हो जाती है। नये साल में आप अपने घर में गोमती चक्र ला सकते हैं। इसे लाकर सिंदूर की डिब्बे में रखना चाहिए। मान्यताओं के अनुसार ग्यारह गोमती चक्र पीले वस्त्र में लपेटकर तिजोरी में रखने से बरकत आती है। पांचवी बात, नये साल में आप अपने घर मनी प्लांट या तुलसी का पौधा ला सकते हैं। Vastu SHSATR के अनुसार इन पौधों को घर में लगाने से धन दौलत में वृद्धि आती है। घर में मोती शंख रखना बेहद शुभ माना जाता है। इस शंख को विधि विधान पूजा कर यदि घर की तिजोरी में रखा जाए तो घर, कार्यस्थल, व्यापार स्थल और भंडार में पैसा टिकने लगता है, आमदनी में वृद्धि होती है। तो दोस्तों, आप सभी को नये साल की बहुत सारी शुभकामनाएं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।